अगर आपका WhatsApp account ban हो गया है और आप सर्च करके यह वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं, अगर आप यह वीडियो देख लेते हैं आपको 100% आप अपने WhatsApp में जो आपका बैन लगा हुआ है उसे आप हटा हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इस बात को आपको समझना होगा कि WhatsApp आपके अकाउंट को क्यों बैन करता है, क्योंकि WhatsApp की भी अपनी एक पॉलिसी होती है। पॉलिसी के अंदर में जो चीज़ें आती है अगर उससे बाहर आप करते हैं तो आपके WhatsApp को बैन कर दिया जाता है। जैसे कि आप वीडियो कॉल पे कोई नेगेटिव एक्टिविटी कर रहे हैं तब वो आपको WhatsApp अकाउंट को बैन किया जा सकता है, या कोई अश्लील वीडियो आप शेयर कर रहे हैं तब आपका WhatsApp account ban किया जा सकता है। WhatsApp के द्वारा फ्रॉड कर रहे हैं तो वो आपको बैन कर सकता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आपका अकाउंट WhatsApp बैन कर दिया है कैसे उसको हटाना है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको अपने WhatsApp में लेके चलता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी आपका WhatsApp है उसको थोड़ा सा प्रेस करके रखना होगा। उसके बाद यहाँ पे ऐप्स इंफॉर्मेशन में आप आ जाएंगे। आने के बाद इसको सबसे पहले आपको क्लियर डाटा यहाँ पे कर देना है स्टोरेज में आके। तो चलिए हम यहाँ पे क्लियर डाटा यहाँ पे कर देते हैं। जब आप यहाँ पे क्लियर डाटा कर देंगे उसके बाद अपने WhatsApp को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने में खुलेगा। तो यहाँ पे एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में थ्री डॉट है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे हेल्प आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद this does not answer my question, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा विजिट योर हेल्प सेंटर, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपका जो अकाउंट बैन हुआ है तो यहाँ पे अकाउंट एंड अकाउंट बैन वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका अकाउंट बैन हुआ है तो यहाँ बैन वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं आपका टेम्प्रोरी बैन किया गया है या अकाउंट परमानेंट बैन कर दिया गया है। तो नीचे वाले जो ऑप्शन दिया गया है अबाउट अकाउंट बैन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर। ऐसा करने के बाद यह एक नया पेज खुलेगा। तो इस पेज को सिंपली आप क्या करेंगे, ऊपर कर देंगे। कॉन्टैक्ट अस का एक ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो कॉन्टैक्ट WhatsApp, तो यहाँ पे देख सकते हैं WhatsApp मैसेंजर सपोर्ट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्टैक्ट WhatsApp, तो इस पेज को ऊपर करेंगे। ये इंडिया का कोड लगा हुआ है, अगर आप और किसी कंट्री से है तो यहाँ पे क्लिक करके कोड दे सकते हैं अपना कंट्री का। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर दे देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे मोबाइल नंबर दे देते हैं।
मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस देने के बाद इसके बाद यहाँ पे कंफर्म ईमेल एड्रेस यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। इसके बाद आपको पूछा जाता है आप WhatsApp जो यूज़ कर रहे थे एंड्रॉयड में या आईफोन में या डेस्कटॉप पे, तो अगर आप आईफोन में यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, अगर आप एंड्रॉयड में यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एक आपको हम मैसेज दे देंगे, यह मैसेज आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देंगे और ऐसा करने के बाद यह जो है एक दूसरे पेज पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्टैक्ट WhatsApp, तो यहाँ पे सेंड क्वेश्चन के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। क्वेश्चन पे आप क्लिक करते हैं कॉन्टैक्ट WhatsApp, तो आपने WhatsApp की टीम को कॉन्टैक्ट किया है, इस कारण से WhatsApp अकाउंट को बैन किया गया है। अगर उनको ऐसा लगता है कि ये कोई भी वायलेंस नहीं किया है तो आपका अकाउंट जो है तुरंत ही रिकवर कर दिया जाएगा।